क्लास ट्वेल्व, भारतीय इतिहास के कुछ विषय, भाग थ्री, चैप्टर टेन। और इससे पहले हमने पॉइंट थ्री तक पढ़ा था। हम अब DECCAN DANGAA AAYOG के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे कि जब दक्कन में विद्रोह फैला तो प्रारंभ में बंबई की सरकार उसे गंभीरतापूर्वक लेने को तैयार नहीं थी, यानी उसे यह अंदाजा नहीं था कि विद्रोह इतना बड़े पैमाने पर फैल जाएगा। लेकिन चूंकि भारत सरकार ने जो कि अठारह सौ सत्तावन की याद से चिंतित थी, ठीक है, तो बंबई की सरकार पर दबाव डाला कि वह दंगों के कारण कारणों की खोजबीन करें और एक जांच आयोग बैठाएं। तो आयोग ने एक रिपोर्ट तैयार की जो अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में ब्रिटिश पार्लियामेंट में पेश की गई। यह रिपोर्ट, जिसे DECCAN दंगा रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है, और इतिहासकारों को उन दंगा का अध्ययन करने के लिए आधार सामग्री उपलब्ध कराती है। आयोग ने दंगा पीड़ित जिलों में जांच पड़ताल कराई, ठीक है, कि रैयत वर्गों, साहूकारों और चश्मदीद गवाहों के बयान लिए, भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में राजस्व की दरों, कीमतों और ब्याज के बारे में आंकड़े इकट्ठे किए और कलेक्ट जिला कलेक्टरों द्वारा भेजी गई रिपोर्टों का संकलन किया, ठीक है। साथ ही ऐसे स्रोतों पर दृष्टिपात करते समय हमें यह फिर याद रखना होगा कि वे सरकारी स्रोत हैं और वे घटनाओं के बारे में सरकारी सरोकार और अर्थ को कितना प्रतिबिंबित करते हैं। उदाहरण के लिए DECCAN DANGAA AAYOG से विशिष्ट रूप से यह जांच करने को कहा गया था कि क्या सरकारी राजस्व की मांग का स्तर विद्रोही का कारण था या विद्रोह का कारण था। और संपूर्ण साक्ष्य प्रस्तुत करने के बाद आयोग ने यह सूचित किया कि सरकारी मांग किसानों के गुस्से की वजह नहीं थी, इसमें सारा दोष दिया गया ऋणदाताओं और साहूकारों को ही दिया गया। और इससे यह बात स्पष्ट हुई कि औपनिवेशिक सरकार यह मानने को कदापि तैयार नहीं थी कि जनता में यह संतोष या रोष या गुस्सा, ठीक है, कभी सरकारी कार्रवाई के कारण हुआ था, ठीक है। इस प्रकार सरकारी रिपोर्ट इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए बहुमूल्य स्रोत सिद्ध होती है, लेकिन उन्हें हमेशा सावधानीपूर्वक पढ़ा जाना चाहिए और समाचार पत्रों, गैर सरकारी वृत्तांतों, वैधिक अभिलेखों, मतलब वैधानिक रूप से जो अभिलेख लिखे गए हों, और हो सके तो मौखिक स्रोतों से संकलित साक्ष्य का उनका मिलान करके उनकी विश्वसनीयता की जांच की जानी चाहिए।
देखिए कालखंड है, कालरेखा है, आपको याद रख लेने हैं। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी प्राप्त की। कब? तो बक्सर युद्ध के बाद। सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में बक्सर युद्ध होता है, इसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी दीवानी अधिकार हासिल कर लेती है। इसके पहले फौजदारी अधिकार हासिल किए थे। कब? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के पलासी युद्ध में। इस घटना को बिल्कुल याद रखेंगे, कॉम्पिटिशन में भी पूछा जाता है, आपके ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जाएंगे। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलापों को रेगुलेट करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा एक रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया। ये एक निर्णायक मोड़ है आपका आगे आने वाले समय के लिए। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया गया भू राजस्व व्यवस्था को मजबूत करने के लिए। 1800 का दशक संथाल लोग राजमहल की पहाड़ियों में आने लगे और वहां बसने लगे संथाल लोग। तो 1818 ईस्वी में क्या होता है? बंबई दक्कन में पहला राजस्व बंदोबस्त लागू किया गया। ये भी आप याद रखेंगे। सन 1818 ईस्वी में बंबई में दक्कन में पहला राजस्व बंदोबस्त लागू किया गया। 1820 ईस्वी का दशक में क्या होता है? कृषि की कीमतें गिरने लगी। 1840 1850 का दशक में क्या होता है? बंबई दक्कन में कृषि विस्तार की धीमी प्रक्रिया, ठीक है, और महत्वपूर्ण विद्रोह संथालों का बगावत सन 1855 और 56 ईस्वी में हुआ। 1861 ईस्वी में कपास में तेजी का प्रारंभ हुआ, इसलिए चूंकि अमेरिका में गृह युद्ध छिड़ गया था और जिस अमेरिका से तीन चौथाई भाग कपास का आयात ब्रिटेन करता था, अब वह गृह युद्ध छिड़ने के कारण बंद हो गया। और इस मार्केट को और इसी कपास को आयात करने के लिए ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी ने मध्य पूर्व देशों के साथ कपास की खेती को बढ़ावा देने के लिए बढ़ावा दिया, प्रयास किया। 1875 ईस्वी में दक्कन के गांवों में किसानों ने बगावत की, इसको आपको याद रखना है। अब आपको सॉल्व करने हैं प्रश्न, उत्तर दीजिए 100 से 150 शब्दों में। मैं आपको सिर्फ, अ, इशारा कर दे रहा हूं, बतला दे रहा हूं। पॉइंट नंबर 1 है, ग्रामीण बंगाल के बहुत से इलाकों में जोतदार एक ताकतवर हस्ती क्यों था? ध्यान देंगे कि ग्रामीण बंगाल के बहुत से इलाकों में जोतदार एक ताकतवर हस्ती क्यों था? तो आपने पढ़ा कि बंगाल में जब सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में पलासी युद्ध और सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर युद्ध के बाद पूरा बंगाल प्रांत ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में आ गया। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, सबसे पहले फौजदारी व्यवस्था को तो संभाला, परंतु दीवानी व्यवस्था को संभालने के लिए पुराने सिस्टम से ही हेल्प लिया। जो राजा थे उस इलाके में उस राजा के मार्फत ही इन्होंने टैक्स की उगाही की। धीरे धीरे ये जब राजस्व की घटती दर को देखने लगे तो राजस्व की मांग को बढ़ाने के लिए वे राजा को भी अपने पेंशनदार बना दिया और धीरे धीरे राजा को पेंशनदार से हटा भी दिया गया और उनकी जमीन की नीलामी कर दी गई। परिणाम स्वरूप जो पुराने जमींदार थे वे जस के तस बने रहे, लेकिन जब राजस्व की नई इकाई को चुकाने में ये जमींदार असफल हो जाते थे और वहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी जमींदारी की नीलामी के लिए जब बोली लगाती थी तो अक्सर नए जमींदार भी आ जाते थे। तो पुराने जमींदार नए जमींदारों को टिकने नहीं देता था। इसी इन्हीं दोनों बीच की कड़ी में, ठीक है, पुराने जमींदार ही और राजा ही उस इलाके का जमींदारी हासिल कर लेते थे। अब ये जो सिस्टम थोड़ा लचीलापन आ गया तो यहाँ पर होता यूँ था कि बहुत से किसान जो आ, कुछ ज़मीन के मामले में धनी थे और टैक्स चुका करके भी अपना भरण पोषण कर रहे थे, ठीक है, और जो किसान छोटी जोत वाले थे, ठीक है, वही बड़े किसान इस छोटी जोत वाले किसान से ज़मीन लेना चालू किया, क्योंकि ये किसान लगान की ऊँची राशि को चुकाने में असफल था, भू राजस्व की नई दर को चुकाने में असफल था। परिणामतः एक नए जोतदार का उद्भव, ठीक है, पूरे बंगाल प्रांत में हो गया। इतना ही नहीं, ये जोतदार एक जमींदार की हैसियत की तरह रहने लगा और जमींदारों को भी टक्कर देने लगा, ठीक है। इस तरह से जोतदार एक ताकतवर हस्ती के रूप में निकल गया। क्वेश्चन नंबर टू है कि जमींदार लोग अपनी जमींदारियों पर किस प्रकार नियंत्रण बनाए रखते थे। तो अभी भी मैंने बतलाया कि जो राजा के समय का पुराने जमींदार लोग था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी को रेवेन्यू अदा करने के लिए वह किसानों से अधिक से अधिक मात्रा में लगान की राशि वसूल करता था या भू राजस्व की राशि वसूल करता था। अब इसमें क्या करता था, अधिक वसूले गए राशि में से अपने पास प्रॉफिट का रख लिया, फिर थोड़े बहुत ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। ईस्ट इंडिया कंपनी समय समय पर इन इलाकों का सर्वे करती थी, कौन अच्छी भूमि है, कौन खराब भूमि है और किस भूमि से भू राजस्व ज़्यादा वसूल किया जा सकता है। तो जब इन्होंने देखा कि यहाँ पर हमारे राजस्व की प्राप्ति का नुकसान हो रहा है, ठीक है, तो वे जमींदार, वे उस इलाके की जमींदारी को नीलाम लगा देते थे। लेकिन राजा और पुराने जमींदार इतने होशियार थे कि वे अपने एजेंट को खड़ा कर डालते थे, ठीक है, वे अपने सिपाही को खड़ा कर डालते थे। इतना ही नहीं, वे लठैत को भी खड़ा कर डालते थे और अपनी जमींदारी को बचा लेते थे, ठीक है, कि मेरा जमींदारी भी नहीं जाए और नए जमींदार को मैं बिल्कुल ही इस इलाके में आने नहीं दूँगा। तो इस तरह से इन्होंने जमींदारी को बनाए रखा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पहाड़िया लोगों ने बाहरी लोगों के आगमन पर कैसी प्रतिक्रियाएँ दर्शाई? तो लाजमी है कि पहाड़िया लोग राजमहल के पहाड़ियों में रह रहे थे। श्रृंखलाबद्ध जो राजमहल की पहाड़ियां थी वहां पर पहले से वह रह रहे थे, ठीक है।
वे जंगल को सफाया करने में विश्वास नहीं करते थे। वे अपनी परंपरागत तरीकों से ही जीवन यापन करते थे। कंद मूल फल फूल को इकट्ठा करके अपना जीवन यापन चलाते थे और थोड़ी बहुत झूम पद्धति, झूम कृषि पद्धति को अपना करके खेती करते थे। ठीक है, ये लोग आक्रामक भी थे और आक्रामक इसलिए थे क्योंकि इन्हें जब भूखमरी, अकाल, ठीक है, या ऐसे किसी किन्हीं चीज़ों की वो सामना करते थे जिससे कि उन्हें परेशानी होती थी, तो ये बिल्कुल ही बाहरी लोगों के खिलाफ आक्रमण कर देते थे। ठीक है, और हमेशा से ये बाहरी लोगों को दिक्कुओं की तरह एक बाहरी लोगों के आक्रामक दृष्टिकोण से देखते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि उनकी, उन्हें लगता था कि हमारे जल, जंगल और जमीन पर कब्जा करने के लिए ये लोग आ रहे हैं और हमें परेशानी होगी, इसलिए वे लोग बाहरी लोगों के प्रति कड़ी से कड़ी प्रतिक्रिया दी, आक्रामक व्यवहार अपनाया, हिंसक व्यवहार अपनाया। ठीक है, उनका कोई ऐसा व्यवहार नहीं था। हालांकि इसमें ईस्ट इंडिया कंपनी ने इनके मुखियाओं को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया, लेकिन ये समाज की मुख्य धारा में, उस समय की मुख्य धारा में, ठीक है, आने में असफल रहे। क्वेश्चन नंबर फोर है, संथालों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह क्यों किया? तो आपको मैं बहुत ही संक्षिप्त में बतला रहा हूं कि संथालों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध इसलिए विद्रोह किया, ठीक है, कि एक समय में संथालों को राजमहल की पहाड़ियों में लाकर बसाया गया कृषि भूमि क्षेत्र के विस्तार के लिए, क्योंकि संथाल लोग जंगलों को सफाया करने में हिचकते नहीं थे, हिचकते नहीं थे। पहाड़िया लोगों की परंपरागत कृषि खेती पद्धति कुदाल की थी, तो संथाल लोग हल को चला करके खेती करते थे। ठीक है, अब यहाँ यूं हुआ कि जब संथाल लोगों को, ठीक है, बड़े पैमाने पर इन राजमहल की पहाड़ियों के निचले हिस्से में बसा दिया गया और पहाड़िया को राजमहल पहाड़ियों के अंदर हिस्सों, भीतरी हिस्सों में धकेल दिया गया, तो ये इनकी आबादी दिन प्रतिदिन ही नहीं सालों दर साल बढ़ती चली गई। और जब बढ़ती चली गई तो ऐसे संथालों के ऊपर, ठीक है, जो लगान की राशि निश्चित किया गया वह एक शर्त के साथ निश्चित किया गया। शर्त यह था कि जितना अभी आप खेती कर रहे हैं उतने इलाकों में आप तब खेती करेंगे जब आप इससे कई गुना आप जंगलों का सफाया करके नए खेत बनाएंगे। तो लाजमी है यहाँ पर एक शोषण का जरिया आ गया। फिर इतना ही नहीं, संथालों को भू राजस्व जो राशि थी वह अधिक तय कर दिया गया, ठीक है, और जमींदारों का शोषण, साहूकारों महाजनों का शोषण, इन सारे चीजों ने संथालों को विद्रोह करने पर विवश कर दिया।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, दक्कन के रैयत ऋणदाताओं के प्रति क्रुद्ध क्यों थे? ध्यान दीजिए, दक्कन के रैयत यानी दक्कन के किसान ऋणदाताओं के प्रति क्रुद्ध क्यों थे? अभी ही मैंने आपको पढ़लाया है पिछले वीडियो में कि दक्कन के रैयत ऋणदाताओं के प्रति इसलिए क्रुद्ध थे क्योंकि साहूकार और महाजन वर्ग, ठीक है, ऋण देने के नए नए नियम को अपना करके, ठीक है, वे इन सारे किसानों को फंसाते चले जाते थे। कर्ज के बोझ में ये किसान डूबते चले जाते थे। जब इनका फसल सही तरीके से नहीं हो पाता था, उपजाऊ नहीं बन पाता था, तो ये ऋण के भारी मात्रा में डूब जाते थे, ठीक है, यानी कर्ज के बोझ से डूब जाते थे। परिणाम क्या होता था, इन कर्जों को चुका नहीं पाते थे, तो जो मूलधन लिया पता चला ब्याज उससे कई गुना मूलधन में तब्दील हो गया, ठीक है। तो लाजमी है कि जब ये अपनी ऋण को चुका नहीं पाएंगे तो ऐसे में साहूकार और महाजन के खिलाफ ये विद्रोह करेंगे ही करेंगे। इसके पीछे कारण और भी रहा है, इनके फसलों का खराब पैदावार होना। इतना ही नहीं, कपास की फसल को पैदावार करने के लिए इन्हें जब एक समय में प्रोत्साहित किया गया और बाद में ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने फिर इसको हतोत्साहित कर दिया, तो जो साहूकार महाजन वर्ग इन्हें अग्रिम सौ रुपये का ऋण दे रहे थे, वो जिन्होंने लिया और जब कपास के फसल की पैदावार को खपत कम कर दिया गया, ठीक है, मांग कम कर दी गई, तो ऐसे किसान इस तरह अपने लगान राशि को इकट्ठा करने में असफल हो गए। परिणाम स्वरूप इन पर कर्ज का बोझ बढ़ता चला गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इस्तिमरारी बंदोबस्त के बाद बहुत सी जमींदारियां क्यों नीलाम कर दी गई? तो देखिए, ऐसा इसलिए किया गया, ये आपको 250 से 300 शब्दों में लिखने हैं, मैं आपको संक्षेप में बतला रहा हूं कि बंगाल में पहले जो लगान या भू राजस्व वसूली का तरीका था वो परंपरागत तरीका था। जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने देखा कि बहुत सारी ऐसी जमीन है, उन्होंने सर्वे करवाया और फ्रांसिस बुकानन इस काम में हेल्प करता है, ठीक है, आप डिटेल्स इसकी रिपोर्ट को लिखेंगे कि जब इन्होंने सर्वे किया घूम घूम करके, तो इनको लगा कि बहुत सारे ऐसे खेती वाले इलाका है जहां पर भू राजस्व यानी फसल का उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में हो रहा है। तो कंपनी जो परंपरागत तरीके से पहले जो टैक्स यानी कर की दर निर्धारित किया था, जमींदार उस कर को तो चुका रहा था, लेकिन जमींदार को फायदा क्या हो रहा था, जहां फसल अतिरिक्त मात्रा में अधिक उत्पादन हो रहा है उसको जमींदार खुद रख रहा था। यानी यहाँ पर एक तरफ से टैक्स का सिस्टम गड़बड़ हो गया था। टैक्स ईस्ट इंडिया कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा वसूल करना चाहती थी जो जमींदार कर रहे थे, ठीक है। तो इसी चीज़ का जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने अध्ययन किया तो इन्होंने बंगाल में एक राजस्व वसूली के लिए भूमि का जो बंटवारा किया गया और उस बंटवारे का नाम दिया गया इस्तिमरारी बंदोबस्त, यानी इस व्यवस्था के तहत ही ये दरअसल भू राजस्व कलेक्शन की एक नया सिस्टम है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या हुआ कि जमींदारियों को नीलाम कर दिया गया और फिर से नए जमींदार को लाया गया। ठीक है, और नए जमींदार बिल्कुल ही नए सिस्टम पर वर्क करेंगे, यही इसका तरीका था। सातवां है क्वेश्चन नंबर, पहाड़िया लोगों की आजीविका संथालों की आजीविका से किस रूप में भिन्न थी? तो हमने पढ़ा कि राजमहल के पहाड़ी में पहाड़िया लोग जो रहते थे उनका जीवन यापन का मूल आधार जो कंद मूल फल फूल इकट्ठा करने की थी, वह सब उसको तो इकट्ठा करके खा पी ही रहे थे। साथ ही साथ वह झूम की कृषि का, झूम की खेती या झूम कृषि पद्धति को अपना करके कुदाल के माध्यम से खेती भी क्या कर, करते थे, लेकिन एक बहुत छोटे पैमाने में। और वे लोग झुग्गी झोपड़ी बना करके रहा करते थे। ठीक है, उनकी अपनी मुखिया परंपरा थी अपने समुदाय में। ठीक है, और वे अपने जीवन शैली को बदलना नहीं चाहते थे। अब समझिए, अब इनकी आजीविका इस रूप में थी, जंगलों के कंदमूल फल फूल पर निर्भर थे, शिकारी करने पर निर्भर थे, लेकिन इसके अपोजिट संथाल लोग थे। ये जो संथाल हैं ये लोग हल से खेती को जोत करके खेती करना चाहते हैं और इन्होंने सीख लिया है। ठीक है, परिणाम स्वरूप ये जंगलों का सफाया करने में हिचकते नहीं हैं, तो इनकी जो शैली है वो पहाड़िया लोगों से बिल्कुल ही अलग हो गई। इस मायने में अलग हुई कि पहाड़िया लोग अब भी घुमंतु जीवन जी करके ही अपना भरण पोषण कर रहे हैं, उन्हें अकाल का भी सामना करना पड़ रहा है, उन्हें भोजन की समस्याओं से संकट का सामना करना पड़ रहा है, परंतु संथालों को अब इस तरह की परिस्थितियों से कम जूझना पड़ रहा है, क्योंकि ये लोग अब एक बड़े मैदानी इलाकों में एक ही जगह पर बस्ती बना करके खेती कर रहे हैं और उनसे जो उपज हो रहा है कुछ भाग ये लगान के रूप में चुका रहे हैं, भू राजस्व राशि अदा कर रहे हैं और कुछ भाग अपनी जीवन यापन के लिए रख रहे हैं। इनके पास पीने के लिए पानी का स्रोत अवेलेबल है, कृषि का स्रोत अवेलेबल है, सब कुछ ये कर रहे हैं, परंतु एक ही जगह अस्थायी रूप से रह करके। तो एक तरफ जहां एक निश्चित अस्थायी कृषक व्यवस्था का आगमन संथालों ने किया, ठीक है, वहीं दूसरी तरफ पहाड़िया लोग घुमंतु जीवन को जी रहा है। तो इस रूप में आजीविका भिन्न था। क्वेश्चन नंबर एट है, अमेरिकी गृह युद्ध ने भारत में रैयत समुदाय के जीवन को कैसे प्रभावित किया? जरा समझिए।
ब्रिटिश सरकार या कहें इंग्लैंड की सरकार, जब वहां औद्योगिक क्रांति हुई तो इन कल कारखानों को अधिक से अधिक मात्रा में कच्चे कपास माल, कच्चे आ, मतलब कह सकते हैं कच्चे संसाधन, रॉ मटेरियल्स की काफी अधिक मात्रा में आवश्यकता थी। और ऐसे रॉ मटेरियल को विशेष तौर पर कपास कपड़ा बनाने के लिए और कपड़ों के अलग-अलग तरह के आइटम को बनाने के लिए वह ब्रिटिश गवर्नमेंट यानी ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं कर सकते हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट कर सकते हैं, अमेरिका से तीन चौथाई भाग कपास आयात किया करती थी। हुआ यूं कि जब अमेरिका में गृह युद्ध सन 1861 ईस्वी में छिड़ गया तो कपास के उत्पादन में अमेरिका में क्या हुआ, गिरावट आई। अब ईस्ट इंड-, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट ये सोचने लगी और ईस्ट इंडिया कंपनी के मार्फत ये काम को करने लगी कि किसी और इलाके में कपास के उत्पादन को प्रोत्साहित किया जाए ताकि हमारी कल कारखानाएं, कल कारखाने बंद ना हों, ठीक है, और हम एक बहुत बड़े बाजार को कंट्रोल कर सकें। तो इसके लिए मध्य पूर्व एशियाई देशों को टारगेट किया, जहां पर इन्होंने पहले से अपना उपनिवेश कायम कर रखा था, ठीक है, बना रखा था। और इसी तरह की रणनीति के तहत भारतीय उपमहाद्वीप में सन 1861 के दशक में, ठीक है, यहाँ के किसानों को नकदी फसल बोने के लिए यानी कपास की खेती करने के लिए प्रोत्साहित किया गया। इन्होंने साहूकार और महाजनों का हेल्प लिया कि किसानों को अग्रिम राशि तुम प्रोवाइड कर दो, दे दो, ऋण दा-, ऋण दे दो, ताकि वे कपास की फसल को बोएगा, उपजाऊ करेगा, ठीक है, और हम उसका, उसका खरीदार करेंगे। लेकिन वह किस रूप में, तो कम राशि में खरीदार करेंगे। नतीजा यूं हुआ, भारतीय किसान कपास के फसल को बोने लगे और इसकी सप्लाई करने लगे। जब अमेरिका में गृह युद्ध खत्म हो गया तो यूं हुआ कि फिर से अमेरिका से माल आयात होने लगा कपास का, और भारतीय कपास की गांठें की मांग कम हो गई। अब जो किसान इस पर ऋण ले चुके थे वे इस कर्ज को चुकाने में पूरी तरह असफल हो गए। नतीजा क्या हुआ, उन्हें अपनी जमीन से बेदखली होना पड़ा, उन्हें साहूकार और महाजनों के शोषण का शिकार होना पड़ा, ठीक है। अब इस तरह की उन्हें शारीरिक और मानसिक परेशानियां झेलनी पड़ी। ये है इसका कैसे प्रभावित हुआ। क्वेश्चन नंबर 9 है, किसानों का इतिहास लिखने में सरकारी स्रोतों के उपयोग के बारे में क्या समस्याएं आती है? तो लाजमी है कि आपने अभी देखा ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कर्मचारी फ्रांसिस बुकानन जो हर क्षेत्र का दौरा करके रिपोर्ट तैयार कर रहा था, ठीक है, और क्या किया, वह एक समय-समय पर ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंपता रहा। फिर भी जो सरकारी दस्तावेज ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से तैयार किए गए, ठीक है, यहाँ ध्यान रखनी है कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक औपनिवेशिक सरकार है, मीन्स एक शोषण करने वाली सरकार है, एक दोहन करने वाली सरकार है। तो लाजमी है कि वह हमारे किसानों का इतिहास किस रूप में लिखेगा, तो वह व्यापारिक फसल के रूप में लिखेगा, वह वाणिज्यिक स्रोत के इस्तेमाल करने के संदर्भ में लिखेगा, वह अपनी प्रॉफिट और मुनाफा को देखने के संदर्भ में लिखेगा, ठीक है, वह किसानों को किस फसल को बोने के लिए बाध्य कर रहा है इस चीज को लिखेगा, ठीक है। यहाँ पर अकाल, भूखमरी, दंगा, इन सारी चीजों को वह न के बराबर लिखेगा। जब दबाव पड़े तो ये सिर्फ रिपोर्ट, ये समितियां बना दी जाती हैं और ये समितियां सिर्फ कोरी और कल्पना की ही होती हैं। अल्टीमेटली किसानों के हित को देखने वाला कोई नहीं था, किसानों के इतिहास को लिखने वाला, इसके साथ जो सरकारी कर्मचारी थे वह भेदभाव परक था। आप सोचिए, किसानों को सुविधाएं ना मुहैया करा करके सिर्फ इनका शोषण किया गया। तो यही समस्याएं तो आती हैं। सभी छात्र इस YouTube channels को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और अधिक से अधिक संख्या में इसको फॉरवर्ड भी करें, ताकि आपके जो और भी साथी हैं हमारे इस लेसन का, हमारे इस पढ़ाई का वो लाभ ले सकें।